तो इसके अंदर हमारा फोन का बॉक्स देखनों को मिलेगा तो चलिए हम इसको पड़ाफाट खोल लेते हैं जैसे ही अब देख सकते हैं कि कस्टम अब लिए लिए देख सकते हैं कि इस फोन के अंदर ना हंड़ेड एन परसें बैटरी हल्थ है हाई गैस तो मैं फिर से इस फोन का प्राइस मेरे को कितना पड़ा है और साथ ही साथ मोबी एक्सप्रेस ने इस फोन का कंडिसेंस कैसा दिया है तो आप लोग को इस वीडियों के अंदर एक कंप्लीट रिव्यू देखने को मिलेगा तो गाइस हम देरी किस बात के कर रहे हैं सो लेट्स के स्टाट कि अगले तो जैसे गई सब देख सकते हैं कि मोबी एक्सप्रेस से हमारा फोन का बॉक्स कुछ इस तरीके से पैकेज हो के आया है तो हम ज्यादा लेट नहीं करते हैं फटाफट इसको कट कर लेते हैं मैं इस साइड से इस चाकू के मदद से कट कर लेता हूं मैं बहुत ही ज्यादा एक्साइटेड हूं क्यों कि गई सम प्रीवी उस वीडियो में इसी मोबी एक्सप्रेस से रेड मी का नो टेन प्राइम और किये थे और उसका आप अगर अन्बॉक्सिंग एंड फूल डीटेल्स रिव्यू देखना चाहते हैं तो आई बटन में क्ल परनी देखने को मिलता है साइध इसके अंदर ही हमारा फोन का बॉक्स होगा तो मैं इस बॉक्स को हटा देता हूं फिल्हाल के लिए साइड में अब देख सकते हैं कूछ इस तरी के का पैकेज करके दिया है लोगो ने और मोबी एक्स्प्रेस का लोगो और इधर गाई सब हूल को के अपनी दुकान ऊप propheोंज के आपको वाल समार्टफोन देखने को मिलता है आइफोन से लेके वाल ब्रेंड का ऐढ़ाइड फोन मिलेगा वह भी ब्रेंड वारेंटि के वी हमते हो हम ज्यादा लेट नहीं करते है इसको फटाफट हम खोड़ लेते हैं तो मैं इस स यह इन लोगों ने जो है 20W का एक फास चार्जिंग एडप्टर सो इसका क्वालिटी का इस अप लोग देख सकते हैं ठीक है तो हम चार्जर को बाद में चेक करेंगे तो मैं फिलहाल रखता हूं इसको साइड में एंड मेरे को बोला गया था कि इस फोन के साथ ना कस्टमर का नाम का बिल देखने को मिलेगा तो हम वह भी अप लोगों को दिखा देंगे तो उसके बाद एक कवर भी दिखने को मिलता है जो ओरीजिनल तो नहीं है बड़ गाइस इसका क्वालिडी काफी जबरतस्त है जो कस्टमर ने लिया था वो सब कुछ मेरे को बोला था फोन में तो हम इसको रखते हैं साइड में एंड बिल दिया है लोगों ने तो मैं दिखा देता हूं तो कस्टमर ने लिया था 63,500 रूपीस में तो इसका प्राइस मेरे को कितना पड़ा है तो हम थोड़ा सा आगे बात कर लेंगे और उसके बाद हमारा फून का बॉक्स तो जैसे कि सब देख सकते हैं मैंने लिया है ग्रीन कलर में एंड इसका बॉक्स एकदम हंड़न परसें ओरीजिनल है तो एक्चुली का इस में बहुत ही जादा एक्साइटेड हूं तो चलिए हम इसको पड़ाफाट खोल लेते हैं तो जैसी कि अब देख सकते हैं कि सबसे पहले फोन को मिलता है तो मैं फिलहाल फोन को रखता हूं साइड में एंड उसके बाद आप देख सकते हैं कि डेटा के बिल भी दिया है जो मेरे को बोला गया था फोन में वो सब कुछ औरीजिनल एक्सेसराइज वगरत दिया है तो मोबी एक्सप्रेस ने हमारा इस आइफोन 13 के साथ वाल कम्प्लीट एक्सेसराइज वगरत दिया है और साथी साथ गाइस में अप लोगों को बता दूं कि यह कोई स्पॉंसर वीडियो नहीं है मैं अपने पैसों से मतलब इस फोन को खरीदा हूं तो चलिए हम इस बर नजट डाल लेते हैं हमारा फोन का कंडिसिंस के उपर क कैसा कंडिसंट में दिया है जैसे सकते हैं फोन के कंडिसंट्स एकदम बहुत ही जबदस है तो इस अब सबसक्राइज सकते हैं के बाइध सब नहीं है और हम नजट डाले फ्रेम के उपर फ्रेम का कंडिसंस भी घ्रम आप देख सकते हैं एक्दम नीटेन क्लीन है तो कई सपून का स्टम का मैरे को नहीं मिलных फिर液 गहुṬ देख सकते हैं तो dal दोब सकर दिखा देता हूं फिर से बारा के किसे बीट से महिफ घम कि महां हुआ cer तो जैसे कि अब देख सकते हैं, तो कोई भी scratches वेगरा देखने को नहीं मिल रहा है, तो मैं front side को थोड़ा सा clean कर लेता हूं, तो जैसे ही गई सब लोग clearly देख सकते हैं, कि कोई भी dents and scratch नहीं है, एकदम need and clean है, तो overall आप इस phone को एक brand new phone बोल सकते हैं, क्योंकि गईस मैं अप लोग को एक चीज दिखाने के लिए भूल गया था, जो इस phone का apple brand warranty अभी भी है 7 month का, ठीक है, तो मैं आप लोग को दिखा देता हूं, तो जैसे ही गईस अब देख सकते हैं, कि customer नहीं लिया था, इस phone को 16 July 2023 को, तो उस हिसाब से guys, 4 month होता है, तो अभी भी इस phone के अंदर 8 month का brand warranty है, मेरे हिसाब से, ठीक है, तो आप मान सकते हैं, कि 7 month का approximately बहुत ही जादा है, इस phone का brand warranty, ठीक है, तो guys, overall काफी अच्छा है, तो चलिए हम इस phone को one करते हैं, और इस phone को कुछ देर use करूँगा, और इस phone से मेरे को क्या कुछ experience देखने को मिलता है, तो मैं सब कुछ आप लोगे सामने step by step share करूँगा, okay, तो मैं इस phone को one कर लेता हूँ, तो guys, अब देख सकते हैं, कि apple का logo आ चुका है, तो मैं इस phone को fully set up करने के बाद मैं आप लोगों से मिलता, okay, तो guys, मैं इस phone को approximately 6 घंटे से use कर तो उस ही साब से मेरे को सब कुछ अच्छा ही देखने को मिला है, तो फिर भी guys, मैं आप लोगों के सामने ही life proof हर एक चीज को test करके दिखाता हूँ, ताकि आप लोगों को अच्छे से पता चल जाएगा, ठीक है, तो चलिए हम सब सब पहले इस phone का ports and buttons को check कर लेते हैं, कि proper तरीके से काम करता है कि नहीं, तो जैसे की guys, अब देख सकते हैं कि इस phone का mute button जो है, एकदम प्रॉपर तरीके से काम कर रहा है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, एकदम के लिगाई सब लोग देख सकते हैं, अगर हम बात करें, भुलियम प्लास के बारे में, तो guys, ए भी प्रॉपर काम कर रहा है, लाइक अब देख सकते हैं, okay, and this phone का power button भी एकदम प्रॉपर ले काम कर रहा है, इसमें भी कोई दिक्कत नहीं है, और उसके बाद हम इस phone को charge में लगा के भी अप लोग को दिखा देते हैं कि charger ठीक ठाक दिया है कि नहीं, and phone charging port ठीक है कि नहीं, सब लगाता हूं, मैं phone के अंदर, तो जैसे ही अब देख सकते हैं, कि charger भी एकदम प्रॉपरली काम कर रहा है, and phone भी प्रॉपर चार्ज हो रहा है, यह लिए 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 सब लोग देख सकते हैं, तो मैं थोड़ा सा और एक बाद ट्राइ करका दिखाता हूं, तो clearly charge हो रहा है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, तो इस phone का wall ports and buttons एकदम प्रॉपरली काम कर रहा है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, तो चलिए हम इस बार इस phone का सबसे ज़्यादा important चीज को check कर लेते हैं, जो है display, क्योंकि guys यह एक second hand iPhone है, और second hand iPhone में सबसे ज़्यादा important के से काम कर रहा है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, और brightness guys अच्छी तरीके से plus and minus हो रहा है, कि लिए अब देख सकते हैं, तो guys इस phone के अंदर 100% genuine display लगा हुआ है, कि लिए अब देख सकते हैं, और 4 साइट से देख सकते हैं, कोई भी doubt नहीं हो रहा है, तो overall guys इस phone के अंदर 100% and original display लगा हुआ है, तो चलिए हम इस चीज को और एच्छी तरीके से check करके देख लेते हैं, तो हम जाएंगे इसका settings में and उसके बाद guys हम face ID को check कर लेते हैं, तो जैसे कि अब देख सकते हैं, face ID open हो चुका है, तो get start and उसके बाद guys आप देख सकते हैं, कि proper तरीके से on हो चु बन चुका है, okay, done, तो चलिए मैं अप लोगों को check करके दिखाता हूं, तो guys देख सकते हैं, कि एकदम बहुत ही fast काम कर रहा है, एकदम अच्छी तरीके से, बहुत ही fast है, और proper तरीके से काम भी कर रहा है, तो guys इस ही सब से पता चलता है, कि इस phone का display original है, and guys face ID भी proper काम कर र रहा है के नहीं, तो जैसे ही अब देख सकते हैं, कि open तो हो चुका है, एकदम अच्छी तरीके से, तो मैं इसी phone का box का एक photo लेके दिखाता हूं, मैं अप लोगों को, तो guys अब देख सकते है, photo quality guys mind blowing, यार, काफी जबर्दस्त है, यार, मतलब price भी तो देखना पड़ेगा, सो अब देख सकते हैं, कि एक भी pixel तूटनी रहा है, box के अंदर जो text लिखा हुआ है, मतलब pain में, उस सभी चीज एकदम अच्छी तरीके से दिखाए दे रहा है, तो guys photo quality बहुत ही जबर्दस्त है, and portrait camera ठीक ठक तरीके से काम करता है, कि नहीं, वो भी check कर लेते हैं, guys अब द बहुत ही अच्छे से काम कर रहा है, जो अभी portrait mode पे हैं, और इस बार हम नॉर्मल photo एक ले लेते हैं, तो जैसे ही guys अब देख सकते हैं, photo quality बहुत ही जबर्दस्त है, so overall guys इस phone का दोनों ही camera प्रॉपरली काम कर रहा है, इसमें भी कोई दिक्कत नहीं है, तो इस बार हम इस phone का sound quality test कर लेते हैं, and guys मैं आप लोग को बता दूँ के इस phone के अंदर आपको dual studio speakers दिखने को मिलता है, तो मैं आप लोग को थोड़ा सा sound quality सुना के दिखाता हूं, so guys इस phone का sound quality आप लोग सुन सकते हैं, so trust me guys, इस phone का sound quality actual में बहुत ही जबदस्त है, क्यूंकि guys bass के साथ sound quality प्रोवाइड कर रहा है, so उसी साब से guys मतलब मेरे को काफी ज़्यादा impressive लगा है, so overall guys sound quality बहुत ही जबदस्त है, तो हम इस phone के अंदर एक सीम डाल के रखे हैं, एटल का, तो चलिए हम ear speakers का sound quality में आप लोग को सुना के दिखाता हूं, and guys trust me, इस phone का network connectivity बहुत ही जबदस्त है, and यह एक 5G smartphone है, जैसे कि आप लोग को पता होगा, तो मैं 121 पे call लगा दिया हूं, जैसे कि कई सब देख सकते हैं, and मैं full volume दे देता हूं, तो जैसे कि मेरे कोई यहां से सुनाई दे रहा है, मैं थोड़ा सा silent हो जाता हूं, तो मैं loudness speakers को भी check कर लेता हूं, and मैं full volume दे देता हूं, इस फोन का यहरी speaker sound quality and loudness speaker sound quality बहुत ही जबर्दस है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, तो सब कुछ ठीक ठाक तरीके से काम कर रहा है, and network connectivity भी बहुत ही जबर्दस तरीके से काम कर रहा है, क्योंगी गाइस में इस phone को as a six hour यूज़ करके देखे हैं, तो काफी अच्छा experience मेरे को मिला है, network connectivity को लेके, and चलिए हम सबसे ज़्यादा important चीज को check कर लेते हैं, जो मेरे को mobile experience ने बोला था, कि इस phone के अंदर ना मेरे को 100% battery health देखनों को मिलेगा, तो चलिए हम ओ भी check कर लेते हैं, तो हम जाते हैं settings में, and उसके बाद हम battery health को check कर लेते हैं, तो guys आप देख सकते हैं कि maximum capacity 100% है, so thank you so much guys आप लोग के लिए लिए देख सकते हैं, कि इस phone के अंदर ना 100% battery health है, क्योंकि guys होना भी ज़रूरी है, इस phone का age only one four month है, तो उसी साब से 100% battery health होना एकदम fix था, so overall guys Mobi Express ने मेरे को इस phone brand new conditions में दिया है, like आप लोग ने तो सब कुछ देख लिया है, तो मैं काफी ज़्यादा खुस हूं guys, trust me and मेरे को सब कुछ मिला है, तो चलिए guys हम इस बार इस phone का price के बारे में बात कर लेते हैं, जो आप लोग बेसबरी से इंतिजार कर रहे हैं, तो देखें guys, मैं आप लोग एक बात बताना चाहूंगा, के Mobi Express से न मैं already पहले दो Android phone order किया था, एक था Redmi का Note 10 Prime and Redmi का ही Note 11, ठीक है, और साथी साथ guys में और 5 phone order कर चुका हूं, और उसके बाद guys में इस phone को order किया था, जो finally आज ही मेरे पास delivery हुआ है, तो उसी साथ से guys इस phone का मेरे को real price पड़ा है 37,000, ठीक है, तो इसी लिए मेरे को काफी हद तक discount दिया है Mobi Express ने, जो मैं बहुत सारा phone ले रहा हूं इसी लिए, तो उसी साथ से मेरे को final price इही पड़ा है, तो guys सही था मेरे आज का वीडियो Mobi Express का इस iPhone 13 का unboxing and full details review के बारे में, तो उम्मिद करता हूं कि आप लोगों को बहुत ही पसंद आया होगा, तो please यार वीडियो को like करके हमारा चैनल को subscribe कर लिए, क्योंकि guys हम इसी तरह वीडियो लेकर आते रहते हैं आप लोगों के लिए, तो चलिए guys हम मिलते हैं next वीडियो में और एक मज़ेदार वीडियो के साथ, तब तक ले बाबाई, जय हिंद,